नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। America में गन फायरिंग की घटनाएं हाल के सालों में तेजी से बढ़ रही हैं। 24 मई को टेक्सास के एक स्कूल में फायरिंग हुई जिसमें 19 बच्चों और 2 टीचर्स की मौत हो गई। इस घटना के बाद लोगों में गुस्सा देखा जा रहा है। वॉशिंगटन समेत 450 शहरों में हजारों लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे gun safety group March for Our Lives के मेंबर्स का कहना है कि वो सरकार को हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठने देंगे। एक प्रदर्शनकारी ने कहा कि लोग मर रहे हैं, ऐसा सरकार के कुछ नहीं करने के कारण हो रहा है। सरकार को सख्त कदम उठाना ही होगा। अब कानून में बदलाव लाने की जरूरत है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।